Thank you so much for watching ILS वाला इंडिया जैसे हर बार की तरह हम आपके लिए listening और reading की practice वीडियो लेकर आते हैं आज लेकर आएं आपके लिए writing past 2 की वीडियो जिसमें हम आपको सिखाएंगे कि आप 7 plus bands को कैसे ले सकते हो mobile की screen recording चल रही है हमारे instagram page की और उस instagram page के उपर जो हमने reels अपलोड करी है पोस्ट अपलोड करी है और stories अपलोड करी है वो भी सब screen recording ही करी है क्योंकि latest exam होकर गए है reading passes 1, reading passes 2, writing task 2, writing task 1, listening and speaking भगवान की किरपा से 100% हिट गई है एक बार आप video pause करकर मेरे instagram page के उपर चेक कर सकते हो एक बात मैं आपको clear कर देना चाहता हूँ हम screen recording इसलिए upload करते हैं वो because of what true होती है plus हम google से उठाकर screenshot upload नहीं करते क्योंकि google से उठाकर screenshot exam के हमारी pdf में आया यह वो वो सब fake बन जाता है reality के साथ काम करते हैं अगर किसी भी student को listening, reading, writing और speaking की pdf चाहिए तो आप मुझे whatsapp के उपर message कर सकते हो left and right आप students का result देख सकते हैं जो भगवान की किरपा से 100% है और you can drop me message on my whatsapp तो पहली बार चैनल पे आए तो जुरू subscribe and like करें Thank you so much for watching In this video जो आज की हमारी जो class है यह 9 band score का writing essay 2 है जिसमें आपको सिखाएंगे आज आप कैसे आ सकते हो और इसके 100% chance है upcoming IELTS exam में Because आजगी एड़िक अंदर हम prediction से ही सबको शुकरवा रहे हैं जो आपको online classes दी जा रही है यह prediction से दी जा रही है जो हम prediction material students को देते हैं जिसके आने के 100% सबसे ज़्यदा chance होते हैं और उसी की उपर हमारी class होती है So congratulations है सबको because of first of all हम बिलकुल free of cost classes देते हैं हम classes का कोई 5,000 नहीं लेते कोई 6,000 पे नहीं लेते कोई 7,000 नहीं लेते At least जो online classes लेते हैं चाहे वो offline classes लेते हैं आप गर पर बैठकर भी अपना ILS exam crack कर सकते हो Just आपको एक need है एक trust की एक विशुवाश की सबसे पहले एक self trust आपके लिए होना बहुत ज़रूरी है Second is आप ILS वाला इंडिया चैनल subscribe कर सकते हो सिर्फ हमारी एक यही शर्त है और आज रात को 8 बज़े जो हमारी class होगी वो होगी reading की और reading की class मैं वो करूँगा जो आप comment में बताऊगे जो आप comment में बताऊगे मैं reading की class उसी को उपर लेकर आऊँगा तो must comment in this video और like जरूर करें अपने parents की खुशी के लिए अपने parents की help के लिए और कोई शर्त हमारी सिर्फ एक है कि subscribe करो channel को और join करो telegram group for more videos अपनी एक शर्त थोटी सी और है अपनी pen और copy अपना साथ लेकर बैठ जाए because काफी चीज़ें जो होती है हम copy के उपर paste करवाते हैं कि आप लोगों की help हो जाए because copy के उपर paste करना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादे जुरूरी है first of all हम बात करते हैं अपनी statement की because statement को read करना बहुत ज़्यादे जुरूरी है students को statement ही sometimes समझ में नहीं आती यहां पर first of all बात करेंगी है these days these days को आप कैसे change कर सकते हो आप कौन से ऐसे keywords हैं जो आपको underline करने या अपनी understand करने के लिए but उससे पहले क्या है कि first जो हमारी statement है इसको near about four times four times we should read about it for know about कि हमें इसको read करना चाहिए और इसको अच्छे से जानने के लिए because अगर four times हम इसको read करते हैं तन हमें पता चलता है जैसे कि these days more father stay at home these days more father जाला तर father है वो stay करते हैं घरों के अंदर take care of their children अपने बच्चों की देखबाल के लिए and mothers go to reason for this इसके पेछे क्या एक वज़ा है do you believe that this is positive और negative development अब यहां पर किसकी बात कर रहा है यहां पर बात कर रहा है एक parents की यहां पर बात कर रहा है children की father है जो गर पर रहते हैं mother काम पर जाते हैं ऐसा क्यों होता है और इसका positive trend क्या है और इसका एक negative trend क्या है हमें इसके उपर जारा से focus करना है अब यह मेरी statement है अब मैंने क्या किया जो चीज़े जो synonyms आप change कर सकते हो उनको आपने change करना है जो आप change नहीं कर सकते उसको same to same आपने अपनी copy पर मतलब लिख देना है जो आप real exam में बैठे हो चाहे आप real exam में नहीं बैठे same to same उसको copy कर देना है बड़ जो चीज़ आपके mind में on the time उस time are यह आपने कोशिश करनी है उसको change करने की जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर क्या लिखा गया है यहाँ पर लिखा गया है these days these days को किसमें change किया at the present time भी लिख सकते थे nowadays nowadays में change कर दिया गया these days को same आपने भी ऐसे ही अपने these days keywords को change करना है अपने introduction में because आपके introduction ही आपकी help करेगी आपका writing में bands को लेकर आने में अब मैंने these days को translate कर दिया nowadays में अब nowadays तो मैंने यहाँ पर लिख दिया आप मेरे पास next idea भी होना चाहिए आपने अपनी copy के उपर एक idea लिखना है एक example लिखनी है और उसी को elaborate करना है कैसे करना है मैं आपको यह भी सिभ खाऊंगा इस writing task 2 में बस आपको time देना होगा अपना आगे बढ़ने के लिए कोई भी चीज़े वो time मांगती है यहाँ पर देख सकते हो more and more women are choosing their career आप इस line को copy पर भी लिख सकते हो over motherhood means की more and more आप यहाँ पर youth लिख सकते हो human being लिख सकते हो choosing their career their over motherhood means की अपने motherhood के लिए वो क्या करते है career को choose करती है and more often men are around with their responsibilities related to rising children and caring for the home means की more often जो man है वो found करते है responsibilities को related to children children के related जो बढ़ रही है अपने गरों में गरों में की care करते है और गर की वो देखबाल करते है this gender trend has been amplified in the recent years की जो एक कुछ लास्ट years में ही ये फैलना start हुआ है feminist movements that have emerged in the recent years claiming the men and women have the same rights and the same responsibility when it comes feeding their family tables and educating their children मतलब की अब दोनों की जो responsibility है अब इसमें क्या लिख दिया गया है की अब दोनों की ये responsibility है mother की भी है and father की भी है अपने families को care करना उनको अच्छी education देना उनके साथ अच्छे तरीके से movements हैं जो उनको हर एक चीज़ को सिखाना है ये कुछ last year से हूने लगा है but ये responsibility किन की है? इन दोनों की है mother and father की कि इस essay के अंदर मैं आपके साथ explain करूंगा and positive effect जो our society के अपर उपर जा रहा है उसके बारे में हम बात करेंगे अब देखिए यहां पर जो बात करीगी वो mother के career की बात करीगी यहां पर father के children care की बात करीगी आपने क्या करना है अगर आपको ऐसा negative and positive लिखने को मिल जाता है आपने first of all क्या करना है मैं आपको underline करता हूँ आप यहां पर देखिए nowadays में बात करकर यहां पर जो बात करी गई है वो mother की बात करी गई है और यहां पर जो यहां से यहां से जो बात करी गई है वो father की बात करी गई है मतलब कि एक point इसका लिख दिया गया एक point father का लिख दिया अब ये दोनों point हैं जो अब यहां पर जो दोनों point है ये दोनों को plus कर दिया गया मतलब कि इनको merge कर दिया गया अब दोनों को जोड़ दिया गयا कि actual में mother की और father की दोनों की responsibility क्या है आपने एक line उस चीज़ की लिखनी है एक line उन दोनों की लिखनी है explain करूँगा अपना next ऐसे अगर आपको देखने को मिल जाता है positive trend और negative trend यह दोनों का आपको अगर देखने को मिलता है अब बात करते हैं B1 और B2 की अब B1 में मुझे क्या देखने को मिल सकता है और B2 में मुझे क्या देखने को मिल जाता है the comments with the the fact that women are now taking lending rules in companies affect positivity the household environment since kids as especially girls grow up looking at the example of their mother being independent and self sufficient woman that is capable the sporting their home the same way their dad does मतलब की यहां पर जो बात कर रहा है वो एक वो में टेकिंग की बात कर रहा है एक गर्ल की rights की बात कर रहा है कि एक जो women है women first of all companies की तरह काम करती है चाहे वो गर है चाहे वो बार है उनका जो positive है उनका जो environment के उपर हमेशा positive effect ही रहता है like अपने kids के उपर like especially girls है जो grow up करती है looking for the mother being independent वो जालातर जो girls है वो independent बनना चाहती है जो independent बनती है self-sufficient women जो self खुद के लिए खुद कमाते हैं खुद वो अपना responsibility को understand करते है उनकी supporting है and home गरों के अंदर यह same way चलता है उनके father का अब यह एक example के थुरू हमें समझाएंगे कि एक example कैसे आई means कि यहाँ पर यह बताया गया है कि एक women का सबसे बड़ा role क्या होता है अपने चाहे वो कहीं पर work कर रहे है वहाँ पर चाहे वो गर के अंदर बहुत जगा पर एक different responsibility जबाई है women अपने kids को लेकर चाहे वो उनका मामला education को लेकर हो चाहे वो looking forward their future looking forward वो future को लेकर हो for example that अब यहाँ पर एक example दी गई है example में अगर हम बात करें in the unpredictable case that कि जहाँ पर mostly हमें problem देखने को मिल जाती है parents get divorced or father is unable to work due to the sufficient reason such as illness or death कि जब मान लो एक example है मान लो कि इनकी आपस में बनती नहीं है इनका divorce हो चुका है इनका divorce हो चुका है अपने reason क्या है यह बिमार हो चुके हैं और इनकी death हो जाती है because इनके पास care करने वाला कोई नहीं रहता the mother is adequate prepared to play her role and vice versa which creates the affair of confidence and trust in a household और वहाँ पर जो एक mother होती है जो prepared होती है already इस role को pay करने इस role को मतबब गी अदा करने के लिए जो उनकी care करती है उनकी help करती है और एक confidence के साथ उस जो all over situation को होता है वो संभाल लेती है अब हमें भी पता कि जब किसी का divorce हो जाता है तब उसके पास उसकी सिर्फ mother ही होती है उसके care करने के लिए और अगर wife वहाँ से तब चली जाये तो अगर wife है तो mother चली जाये तो means कि दोनों आपस में life को spend कर लेते हैं और बच्चे बड़े हो जाते हैं एक दुसरे की care करने के लिए मतलब कि यहां पर एक divorce case को लेकर example दी गई है कि divorce case अगर हो जाता है तो उसमें problem क्या-क्या हमें देखने को मिल जाती है furthermore अब जो next one both parents can share nature and children because they spend that same same amount of time activities with them कि अगर father parents है दोनों उनका nature बहुत अपच्छा है एक दुसरे के साथ उनकी बहुत अच्छी time spent होता है तो वो दोनों activities कर सकते है and activities के साथ साथ वो दोनों एक दुसरे को बहुत अच्छा time दे सकते हैं for example that for instance in the past the bobby hardly know the father because was the one who was always in the office वहला कि past में boy hardly know this father because he was the one who was always in the office father हमेचा always office में रहते थे hence only adult they were close with his mother और only जो उनका बच्चा था वही ज्यादा close था अपनी mother के therefore when mothers are not working जब उनकी माता काम नहीं करते थे father have the opportunity to establish the connection with their teenager तब फादर के पास मतलब की एक opportunity थी अपने connection को establish करने के लिए किसके साथ with their teenager अपने ही बच्चों के साथ बच्चों के साथ अटेशमेंट नहीं बन पाएगी जब मदर काम पर जाएगी दोनों एक दूसरे को time देंगे अब बसली बात है इसमें कोई बड़ी बात नहीं करी गई अब इसका conclusion क्या निकलता है अब इसका sita क्या निकलता है और father को एक opportunity दी जाती है अपने बच्चों को close जाने के लिए action that is was entering their relation and on the other hand woman look at them equal and independent like man कि जो mother है वो look out करती है equal का और independent होने के लिए मतलब father काम गर पर रहते हैं mother काम पर जाती है total conclusion है कि house इसमें mother ज़्यादा काम कर रही है because father अपना ज़्यादा close हो जाए अपने बच्चों के और उनको समझ सके उनकी care कर सके उनको understand कर सके और उनको एक best career एक best future दे सके और यहाँ पर B1 में अगर बात की जाए तो यहाँ पर divorce की बात करी गई थी जगर divorce हो जाता है तो उसके बाद क्या conditions हो जाती है B1 में बात करी गई है, B2 में बात करी गई है कि दोनों एक साथ time देंगे बहुत अच्छा career बहुत अच्छा future बिना सकते है conclusion में बात करी गई है कि उनको कैसे रहना चाहिए कैसे उनका profession है mother father को time देती है ज्यादा बच्चों के close जाने के लिए इनको equal independent बनाने के लिए like है man तो ये था हमारा आज का writing task 2 अमीद करता हूँ आपको काफी अच्छा से समझाया होगा और आपको real exam में 14 स्यादा near about 6.5 band score लेने में problem नहीं आएगी so keep sporting, keep love I need your support, I need your help must subscribe this channel